हेलो एवरीवन तो आज हम बनाएँगे gajarkahalwa. तो पहले हमने गाजर को अच्छी तरीके से धो लिया है। फिर हमने गाजर को ऐसे ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे कुछ इस तरह। और हमें चाहिए मिल्क पाउडर, इलायची एंड ड्राई फ्रूट्स एंड दूध, घी और हमें चाहिए शक्कर। तो पहले हमने कढ़ाई को ऐसे मीडियम आंच में गैस में गर्म होने के लिए रख दिया है। फिर हम गैस में डाल देंगे थोड़ा सा घी और घी को गर्म होने के लिए हमने रख दिया है। फिर अब हमने गरम घी में ग्रेट किया हुआ गाजर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से पका लेंगे, जैसे इसकी पानी सारी निकल जाए और गाजर अच्छे से तैयार हो जाए। फिर हम इसमें डालेंगे शक्कर। मैंने यहाँ पर चार चम्मच शक्कर दिया है और बाद में भी मैंने थोड़ा सा शक्कर ऐड किया है। आप अपने स्वाद के अनुसार शक्कर कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसको कुछ इस तरह से पका लेंगे। अभी हम इस पर मिल्क पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास खीर हो या मेवा हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। अभी हम इसको पका लेंगे और उसके बाद हम इसको इस पर जो हमारा दूध है वो डाल देंगे और इसके साथ ही हम इस पर इलायची और जो हमारे पास जो ड्राई फ्रूट्स था वो भी डाल देंगे। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल है आप वो भी दे सकते हैं। मेरे पास काजू थे तो हम मैंने काजू ही दिया है यहाँ पर। और कुछ बॉयल आने तक हम इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे। और यहाँ पर मैंने लास्ट में थोड़ी सी मिल्क पाउडर ऐड किया है और ये हो चुका है। और इस पे ऊपर से मैंने गार्निश करने के लिए थोड़ा सा काजू और दे दिया है और मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से प्रेजेंट किया है। और यहाँ पर रेडी है हमारा बहुत ही टेस्टी सा gajarkahalwa.